तो welcome back guys, एक और न्यू वीडियो के साथ quotex trading और यह सॉरी binary trading. कोट, को, कोटेक्स तो एक ब्रोकर है, ठीक है। तो आज की डेट में हम लोग थोड़ा सा ध्यान देने वाली बात यह है support and resistance, ठीक है, और वीकनेस जोन और वीकनेस मूव की तो अभी हम बात नहीं करेंगे, मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ, ठीक है। अगर आपने candle stick strong weak normal neutral के बारे में जानते हो तो आप समझ जाओगे। और अभी हम लोग रेजिस्टेंस एंड सपोर्ट या फिर support and resistance आप देख लेना, ठीक है। मैं बता, बताता हूँ, फिर उसके बाद समझिए आप इसको अच्छे से। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो this video only for education purpose and learning purpose, ठीक है। We are not advice to any investment without trading knowledge, ठीक है गाइस। तो अभी यहाँ पे ध्यान से देखो, अभी देखो कुछ मैं ज़्यादा कुछ स्ट्रक्चर नहीं बना रहा हूँ, ठीक है। आपको बस यहाँ पे ध्यान से देखने वाली बात समझनी है, सिर्फ बात समझना है यहाँ पे, ठीक है, कॉन्सेप्ट। अब देखो, अब यहाँ से मूव आया है या फिर इधर से मूव आया है, तो ये मूव एक मूव ही है समझ लो। अब यहाँ पे एक ऐसा कैंडल बनी, ठीक है। तो अब हम लोग support and resistance लेते हैं, राइट, इसी के हिसाब से, ठीक है। तो अब ये कलर चेंजिंग के हिसाब से support resistance लेते हैं। अब एक ये वीक बनी है, एक ये वीक बनी है, ठीक है, एक ये वीक बनी है और एक ये वीक बनी है, ठीक है। अब हमको यहाँ पे एक सपोर्ट चाहिए, ठीक है, तो सपोर्ट हमको मिल गया, ठीक। अब एक रेजिस्टेंस चाहिए हमको, रेजिस्टेंस भी मिल गया हमको, राइट। तो ये एक समझ लो मूव है, मैं केवल support and resistance बता रहा हूँ, ठीक है, रेजिस्टेंस एंड सपोर्ट, ठीक है। तो यही सिर्फ बता रहा हूँ मैं आपको, इसी को समझना अच्छे से, ठीक है। अब देखो यहाँ पे एक और हम support and resistance बना लेते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे भी एक हमारा रेजिस्टेंस एरिया हो गया, ठीक है, और एक सपोर्ट एरिया हो गया, इसका वीक भी रख देते हैं, ठीक है। एक ये सपोर्ट एरिया हो गया। अब ध्यान से देखो यहाँ पे, अब ध्यान से यहाँ पे समझने वाली बात क्या है, ठीक है। ये ऊपर रेजिस्टेंस हो गया, यहाँ पे सपोर्ट हो गया, यहाँ पे सपोर्ट सॉरी रेजिस्टेंस हो गया, यहाँ पे एक सपोर्ट हो गया। अब यहाँ का फंडामेंटल देखो, अब ये एक स्ट्रॉन्ग कैंडल है, ठीक है, ये एक वीक कैंडल है, ठीक है, ये भी एक स्ट्रॉन्ग कैंडल है, ये भी एक स्ट्रॉन्ग कैंडल है, ठीक है। अभी के लिए समझो। अब ये जो जोन है ना, ये एक जोन है, ठीक है, ये जो गैप होता है ना, इसको हम लोग जोन बोलते हैं। ये गैप क्या होता है, जो ये कैंडल की ओपनिंग, इसकी क्लोजिंग, ठीक है, और इसकी वीक, तो ये, ये ओपनिंग हो गई, ये क्लो-, इसकी क्लोजिंग हो गई, तो ये इक्वल हो गई, राइट। अभी गैप अप गैप डाउन की भी बात नहीं कर रहे हैं, तो ये इक्वल हो गई। अब एक की वीक छोटी है या एक की वीक बराबर छोटी है, एक की वीक बड़ी है, या दोनों कैंडल की वीक बराबर है, ठीक है, यहाँ पे भी एक बड़ी है एक छोटी है, या फिर दोनों वीक सेम है। तो अब ये बताओ, हम ये कैंडल को इम्पोर्टेंट देंगे या फिर केवल वीक को इम्पोर्टेंट देंगे, बताओ। देखो रिजेक्ट एक होता है रिजेक्ट, एक होता है रिजेक्शन, ठीक है, एक होता है रिजेक्ट, एक होता है रिजेक्शन। तो कैंडल की वीक की और ये रज-, रेजिस्टेंस के एरिया पे इसने रिजेक्ट किया, रिजेक्ट किया, ठीक है, और एक होता है रिजेक्शन। तो ये रिजेक्शन का मतलब ये हुआ कि रिजेक्शन इस रेजिस्टेंस के पास हुआ, समझे बात को, ये हुआ रिजेक्ट। अब ये मतलब ये एक हाई प्राइस, यानी हाई प्राइस दिया, यानी एक कैंडल की चार प्राइस होती है, ये लोअर लो हो गई, ये लोअर प्राइस, ये हायर प्राइस, ये ओपनिंग हो गई, ये क्लोजिंग हो गई, या फिर बाइंग की ये ओपनिंग हो गई, ये क्लोजिंग हो गई, सेलर की ये क्लोजिंग ओपनिंग होती है, ये क्लोजिंग होती है, बट वीक तो हायर लो सेम होता है। अब ये जो रिजेक्शन होता है, इस रिजेक्शन को हम लोग सेलर बोलते हैं, सेलर का रिजेक्शन है। इस रिजेक्शन को हम लोग बोलते हैं बायर का रिजेक्शन है। बट इस एरिए में आया कौन पहले, बायर आया तभी सेलर ने रिजेक्ट किया। इस एरिए में पहले कौन आया, सेलर आया तभी बायर ने रिजेक्ट किया। I hope ये चीज़ समझ में आ गई होगी। तो इस एरिए में रिजेक्शन मिला है, रिजेक्शन मिला है, प्राइस क्या हो गया, रिजेक्ट हो गया। समझ गया, I hope ये चीज़ समझ में आ गया होगा। तो आगे बढ़ते थोड़ा सा।
अब यहाँ पे ध्यान से सुनो, जब एक कैंडल की opening, closing, closing and opening, lower, ठीक है, हायर प्राइस, ठीक है, ये चार चीज हो गई एक कैंडल की, तो हम इस कैन इस वीक को केवल हम ये नहीं कह सकते कि ये वीक है या फिर स्ट्रांग है। पहली बात ये ध्यान से समझो, हमें पूरा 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 इसका चाहिए कैंडल का। अगर हम कहें नहीं भाई ये केवल वीक को मानो, हम केवल वीक को ही मानेंगे हम कि ये एरिया वीक के वजह से कमज़ोर है, ये एरिया वीक के वजह से कमज़ोर है, यानी फिर कैंडल की जो बॉडी हुई ना उसका कोई मतलब ही नहीं हुआ। समझे भाई? हमें पूरा सब कुछ लेना पड़ता है तभी समझोगे। तो बॉडी की तो कोई वैल्यू नहीं हुई अगर हम वीक को समझ रहे हैं तो, इसके वजह से हम कमज़ोर मान लें, वीक मान लें, इसके वजह से हम स्ट्रांग मान लें, इसके वजह से रिजेक्शंस का मीन्स होता है कि इस एरिए में रिजेक्ट हो गया। पहले इंग्लिश को समझो, रिजेक्ट हो गया। यही लिए कहते हैं शब्द को समझना इम्पोर्टेंट होता है, ठीक है। और ट्रेडिंग के साथ साथ ट्रेडिंग की खुद की नॉलेज जो होती है, ट्रेडिंग की साइकोलॉजी वो जो होती है, ट्रेडिंग की साइकोलॉजी भी हमको मेंटेन करनी पड़ती है। ध्यान से समझना, मार्केट की साइकोलॉजी भी हमको मेंटेन करनी पड़ती है, कैंडल स्टिक की कैंडल स्टिक की साइकोलॉजी भी हमें ही मेंटेन करनी पड़ती है, और अपने माइंड की साइकोलॉजी भी हमें ही मेंटेन करनी पड़ती है। ये बात ध्यान से समझना, ठीक है। तीनों चीज़ में हम ही को समझना है, ठीक है। समझना ही इम्पोर्टेंट होता है। अगर हम अगर हम रेजिस्टेंस और support, sorry resistance and support की सिचुएशंस पे क्या होगा वो मार्केट हमको बताएगी ना दोस्त, तभी हम उसके बाद प्रिडिक्शन करेंगे ना, राइट। फॉर एग्जांपल ये एक सपोर्ट है, ये, ये एक रेजिस्टेंस है, एक कैंडल ओपन हुई, ठीक है, इसको बनना था रेड, ठीक है, बट ये रेड नहीं बनी, ठीक है, इसने ब्रेक नहीं किया। जब तक ये क्लोज नहीं हो जाएगी जब तक हम कैसे प्रिडिक्शन कर सकते हैं। ये आके क्लोज हो गई ग्रीन में, इसने क्या बनाया, एक हैमर बनाया, राइट। अब हैमर बनने के बाद ये जब कैंडल आई इस एरिए को नहीं तोड़ पाई, दूसरी कैंडल आई इस एरिए को नहीं तोड़ पाई, रिजेक्ट हो गया या रिजेक्शन हो गया। तो जिस चीज़ का रिजेक्शन और रिजेक्ट होना यानी वो कचरे में चला गया, किसी चीज़ को हमने रिजेक्ट कर दिया, इस प्राइस को रिजेक्ट कर दिया, यानी भैया हमको यहाँ तक बोल, बोली तो लगी प्राइस की, प्राइस की बोली तो लगी, बट इसको मना कर दिया गया या फिर रिजेक्ट कर दिया गया, नहीं ये बोली नहीं चाहिए हमें। तो बायर ने अपना प्राइस दिया, उसने ढकेल दिया, सेलर ने प्राइस एक दे दिया कि इस बोली पे हम रहेंगे, मगर बायर ने रिजेक्ट कर दिया, नहीं इस बोल इस प्राइस पे नहीं होगा, हम जो प्राइस क्लोज करेंगे वही प्राइस पे। मार्केट क्लोज हो गई, सॉरी मार्केट क्लोज हो गई इस एरिए में, उसने अपना प्राइस दे दिया। अब ये राउंड नंबर प्राइस हो गया। तो ये प्राइस किसने डिसाइड किया, बायर ने। सेलर ने कर रहा था बट बायर ने रिजेक्ट कर दिया उस एरिए को, उस प्राइस को। बायर ने क्या कर लिया, अपना प्राइस दे दिया। इसको हम लोग बोलते हैं कंट्रोलिंग, ठीक है। अब हैमर के बाद हमारा प्रिडिक्शन हो गया कि भाई इसने भी नहीं तोड़ पाया, ये भी नहीं तोड़ पाया, अब एक बाइंग आनी चाहिए, तब हमको प्रिडिक्शन मिला। किसके वजह से? इसके वजह से। हमने अपने मन से नहीं सोचा कि यहाँ पे ग्रीन कैंडल आनी चाहिए, हमने ये नहीं सोचा यहाँ पे रेड कैंडल आना चाहिए। जब आएगा तो हमको पता लगेगा, समझे? अगली बात की प्रेडिक्शन तभी हम कर पाओगे जब यहाँ चार्ट पे वो चीज़ होगी। तब आप अपने मन से कैसे डिसाइड कर सकते हो कि यहाँ पे बाइंग ही आएगी? बाइंग यहाँ आने का क्या रीज़न है? इसका रीज़न था, इसने बताया तुमको यहाँ पे बाइंग आएगी। हमने अपने मन से नहीं सोचा कि यहाँ पे बाइंग आएगी। This is the psychology. ये साइकोलॉजी मेंटेन करना बहुत इंपॉर्टेंट है मार्केट में।
समझे? अभी तक जितनी भी मैंने वीडियो रियल मार्केट में बनाई है, ओटीसी मार्केट में बनाई है, ट्रेड लेके दिखाया है, ट्रेड नहीं भी लिया है तो भी मैंने प्रिडिक्शन करके दिखाई है, वही चीज़ हुई है जो प्रीवियस कैंडल ने मुझे बताया, एरिया ने बताया, सपोर्ट ने बताया, इस जोन ने बताया, उसके हिसाब से मैंने नेक्स्ट कैंडल प्रिडिक्शन की ना। हमें नहीं पता था कि यहाँ पे यही आएगी, बट उस हमारा जो क्राइटेरिया था उस क्राइटेरिया को ना उसने उसने क्या रिस्पेक्ट किया, उसके वजह से हमने प्रिडिक्शन किया ना, राइट। अब इसने ब्रेकआउट कर दिया होता, इसने ब्रेकआउट कर दिया होता तो हम समझते ये एरिया ब्रेकआउट हो चुका है, अब एक रिट्रेसमेंट आ सकता है, आया तो ठीक, वरना कंटिन्यू जाएगा। जब कंटिन्यू जाएगा तो एक एरिया तो बनाएगा ना, नया नया एरिया बनाया उसने, इस एरिया से आया, इस एरिया पे आके फिर से ऊपर गया, ऊपर रिजेक्ट होके यहाँ पे क्लोज कर दिया ग्रीन कैंडल ने, क्या बन गया, इन्वर्टेड हैमर। अब हमको पता लग गया ये सपोर्ट था, अभी ये रेजिस्टेंस में कन्वर्ट हो गया है। इस कैंडल को ब्रेक करने की कोशिश करी बट ब्रेक नहीं हुआ, इसके वजह से हमने समझा कि अब नेक्स्ट कैंडल प्रिडिक्शन है सेलर का, यानी रेजिस्टेंस एरिया है तो सेलर आना चाहिए, आ गया सेलर। तब हमने प्रिडिक्शन किया, तब हमने ट्रेड प्लेस करी। समझ गए? आई होप समझ गए होंगे। ठीक उसी तरीके से, ठीक उसी तरीके से ये एरिया वीक है। कैसे पता लगा? ये कैंडल ही वीक है। अब हम कैंडल को ना जोड़ें, हम कह दें भैया नहीं वीक ही कमज़ोर है या वीक ही ख़राब है, तो फिर ये कैसे डिसाइड करोगे आप? तो अगर वीक ही, अगर हम कैंडल देख रहे हैं तो कमज़ोर है, रिजेक्शन किसका है? बायर का, तो बायर स्ट्रांग है वह, ये भी तो हो सकता है ना। तो हम जितना डिफ़िकल्ट बनाएंगे उतना डिफ़िकल्ट चलता चला जाएगा, ठीक है। सिंपल सी बात है। ये कैंडल वीक थी इसीलिए हमने प्रिडिक्शन किया, ये सपोर्ट एरिया वीक है, ये रेजिस्टेंस एरिया वीक है, मूव यहाँ पे स्ट्रॉन्ग स्ट्रॉन्ग आया है तो ये मूव स्ट्रॉन्ग है। आपने देखा होगा मेरी वीडियो में, मैंने वीडियो दिखाया, एरिया को स्ट्रॉन्ग को भी ब्रेक करते हुए दिखाया और वीक कमज़ोर एरिया को भी मैंने ब्रेक करते हुए दिखाया है, ठीक है, वीडियो में, और उसको अच्छे से इसी वाइट पेपर पर समझाया भी है, ठीक है। अब आपको प्रिडिक्शन अपने मन से पहले ही कर लो, मार्केट ने पहले बताया, बताएगी मार्केट, उसके हिसाब से हम चलेंगे। बट आप अपने मन से कह दो कि नहीं ग्रीन आनी चाहिए, तो भैया तो फिर आप तो बादशाह हो गए, तो मार्केट आप चला रहे हो, हम लोग तो भाई फिर कुछ और ही हैं। तो भाई ये हमको नहीं पता, ये मैं आज इसलिए इस तरह से समझा रहा हूँ क्योंकि मैं एक कमेंट दिखाना चाहता हूँ। वो कमेंट कहाँ गया, ये रहा, ठीक है। इसको अच्छे से देखो मैंने क्या लिखा है भाई यहाँ पे, एक मिनट इसको हटा देते हैं पहले। देखो भाई मैं आपको बुरा नहीं कह रहा हूँ, क्वेश्चन पूछना आपका हक है, आपने कमेंट किया, आपने अच्छी बात है, उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया। मगर हम यहाँ पे आपकी आपकी साइकोलॉजी को समझने की कोशिश कर रहे हैं और, और निगेटिव पॉइंट मत लेना दोस्त, ठीक है। देखो आपने लिखा है कि वीक जोन होता है, ठीक है, कंफर्म हो गया वीक जोन, किसके वजह से हुआ वो आपको मेंशन करना चाहिए था। कंट्रोल वीक, मार्केट कभी वीक के वजह से कंट्रोल नहीं होती है, कैंडल की ओपनिंग क्लोजिंग हायर लो के वजह से कंट्रोल किया जाता है मार्केट को। Concept, but OTC mark OTC does not proper respect SNR, OTC OTC proper respect नहीं करती है एसएनआर को। ओटीसी हज़ारों वीडियो में, शायद हज़ार तो नहीं, कम से कम बना चुका हूँ पचास सौ वीडियो तो होगी मेरी ओटीसी पे, और मैं आज तक कभी भी इंडिकेटर वगैरह पूरी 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 यूट्यूब में मेरी वीडियो, हर एक वीडियो देख डालो, एक भी वीडियो में मुझे इंडिकेटर नहीं दिखा सकते आप। मैंने कभी ज़िंदगी में पूरी इतने सालों में आज तक मैंने कभी इंडिकेटर यूज़ नहीं किया है भाई। मैं केवल कैंडल स्टिक एसएनआर के दम पे मैं रियल मार्केट में भी ट्रेड ले चुका हूँ, वीडियो बन चुकी है, पचासों वीडियो पड़ी होगी रियल मार्केट पे भी, ओटीसी पे भी पचासों वीडियो मिल जाएंगी आपको। ओटीसी पे भी मैंने एसएनआर सपोर्ट और कैंडल स्टिक के दम पे ट्रेड लिया है, ठीक है। और रियल मार्केट में भी मैंने एसएनआर और कैंडल स्टिक के दम पे ट्रेड लिया है, ठीक है। आप एक भी वीडियो दिखा दो जिसमें इंडिकेटर है, ठीक है। आपने ये जो बोला डज not OTC में doesn't proper respect SNR, तो आपके हिसाब से हो सकता है मैं गलत हूँ, ठीक है, तो आपकी जैसी।